खापरखेड़ा क्षेत्र औद्योगिक कारखानों से प्रख्यात है, जैसे कि यहाँ पर वेकोली खान में काम करने वाले कर्मचारियों के लिए कई सालों से चनकापुर कॉलोनी बनी है। चनकापुर कॉलोनी में कर्मचारी परिवार के साथ रहते हुए नरकीय जीवन में गंदगी तब्दील है। बताया जा रहा है कि चनकापुर सिल्लेवाड़ा पोटा में पिछले डेढ़ महीने से पानी की समस्याओं को लेकर काफी तकलीफ बढ़ने लगी है। चनकापुर कॉलोनी में रोजाना किसी न किसी लाइन में बिजली कट जा रही है। कॉलोनी में रहने वाले कर्मचारियों के क्वार्टर के नाली के चेंबर के चोकअप एवं गटर लाइन भी चोकअप रहने से पानी चेंबर से निकलकर रोड पर बह रहा है, जिससे मच्छरों का प्रकोप बढ़ने लगा है। चनकापुर कॉलोनी में बढ़ रही गंदगी बीमारियों को निमंत्रण दे रही है। लोगों द्वारा बताया जा रहा है कि चनकापुर वेकोलि कॉलोनी पिपला लाइन में पानी की वॉल खराब हो चुकी है। कॉलोनी में कचरा भी फैला हुआ है। ऐसे में विविध समस्याओं को लेकर वेकोली प्रशासन को जानकारी दी गई थी, लेकिन समस्याओं का निराकरण नहीं होने से तकलीफें बढ़ने लगी है। स्थानीय जनप्रतिनिधि पंचायत समिति सदस्य राहुल तिवारी एवं पोटा चनकापुर ग्राम पंचायत के सरपंच पवन धुर्वे ने वेकोली कॉलोनी में कर्मचारियों से मुलाकात करने पर विविध समस्याएं बताई गई, जिससे चनकापुर कॉलोनी निवासी त्रस्त हो चुके हैं। उपरोक्त समस्याओं के निराकरण के लिए वेकोली प्रशासन को निवेदन दिए गए। अगर वेकोली प्रशासन की ओर से साफ सफाई, बिजली, पानी की समस्याओं का पाँच दिनों के अंदर पूर्णतः हल नहीं किया गया तो पंचायत समिति सदस्य राहुल तिवारी एवं सरपंच पवन धुर्वे ने आंदोलन की चेतावनी दी है। कैमरा पर्सन सुशील सहारे के साथ Dilip Gajbiye, Khaparkheda, BC, BCN news, Khaparkheda.